नमस्कार मेरे किसान सातियों आपके चैनल एगरीवर्टी अदेट में आप सभी किसान भाईयों का स्वागत है दोस्तों आज मैं हूँ आलू की राजदानी खंदौली में बहुत कमेंट आए बहुत लोगों ने कहीं कि सर्माजी खंदौली में जाकर खासकर गुजरास से और बागी नॉर्मल अपना खेती भी बहुत अच्छे बड़े इस्तर पकड़ते हैं तो चौदरी साहब बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में और पहले अपना परिचेप पूरा दो जिले और इस्टेट पूरा उत्तर पते सब सब कुछ बताओ मेरा नाम करमगीर जूरल है और मैं खंडौली का रहने वाला हूं और रस अग्रोटेक के नाम से अपना एक मार्का चलता है और हम कलगवक सो 110 एकड अलू के तीत लगाते हैं जान पहंचान की बात है तो काफी सामाजी बढ़ाई चुब हैं आपको के सोचल मीडिया पर एक में मसूर है पहले से हमारे अग्रणी किसान रहे हैं और अच्छी इस तरगी करते हैं हमीं नहीं काफी लोग बढ़ी उसका एक जीता जाता है एक्जापल यह कि मैं वीडियो बना रहा हूं तो दो कोल्ड इस्टोर मेरे के फोकस में आ रहे हैं बिलकुल आ रहे हैं और हैं अच्छा हमारे गाउं के लोगों नहीं बनाए है अच्छा चौदरी साब एक ची बता तो जो पुराने कोल्ड इस्टोर हैं जो जिनको मतलब समझ लोगे सब गाउं में किनामी डिलाके में कोल्ड नहीं थे तब अहां ज्यादा जाता था तो उसमें आप लोग कम नहीं थे अब किसान लगातार इस ट्रेड में जाद रहे हैं क्योंकि भी कर रहे हैं इस फीड्स जोड़े हैं तो पैसे ही सुदार हो जाई है अच्छा चैपसिटी बीड़ी है करीव चाड़े चैपसिटी बहुत है हमारे आगरा जली में तो पहली नमर पर आता आगरा जल इन फैसे होगे कोल्ड की तुमने एक दम वैल्यू बताया दी इतने कोल्ड लेव यहां पर हमारे यां और साल कुछ बंद भी पड़े तो बो भी चालू हो रहे हैं उन्हें पिछली साल करने चाहिए थे उनने चालू इस साल कर रहे हैं यह उनका मनला होगा कुछ सूच अब बात करेंगे पहले खेत तब कुरेदेंगे पहले कुरेदना क्या ये तो भाई का खड़ें हम बिलकुल देखना जरूर चाहिए पहले ये बताओ कि अगर देखो इस समय सोसल मीडिया एक बढ़िया रॉल भी निवा रहा है किसान के लिए और एक मतलब ऐसा काम भी हो रहा है जिसमें किसानों के साथ यह जो भी स्टॉक करता है यह जो भी खरीददार है जो भी व्यापारी है उसके साथ धोके वाला काम भी साथ आप को मैं काफी हिसार समस्ता हूं आलू के मामले में मैं वीडियो बना रहा हो कि आपका पौजीसानगर लेके चले आपका अपना यह जरूरी नहीं कोई व्यापिस्त तो किसीने देखा नहीं आगर आगर आज की सती में बात करें तो कैसे देखते हो आलू के लिए मत हम जो हमें लग रहा है कि बीते साल से यह साल कुछ बहतर रहेगी अच्छा अभी में और किसानों की तरह यह तो नहीं कहूंगा कि पैदावर कम आएगी हाँ इतनी कम आएगी यह हमें पता नहीं है एक अनुमान लगाया जाता है आप अधिकांस तरह देखोगे तो सब किसान यह कहते हैं कि पैदावर कम आ रही है लेकिन ऐसी हवाएं हर साल चलती है कभी-कभी हमने यह भी महसूस किया है कि पैदावर हमने पहले देखा कि कम लग रही है और बाद में जब हार्वेस्टिंग शुरू हुई पैदावर बर पूरा रही है जी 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 तो उसमें काफी देखाने बेश होर्य जाते हैं व्ह incremental जो ही और किसान भी चले जा जाते हैं युझें जो इसको बेचना है और वह यह और फरजी महोल के चक्कर में प्राम में सोच है कि बची कई प्रॉप पढ़ता है जैसे आज की डेट में एक माहुल जैसे क्रियेट हुआ है तेजी का लोग सोच रहे हैं पैदावार काफी कम होगी तो मैं यह मानता हूं पैदावार कम तो निश्यत होगी 2023 से बहतर है लेकिन रेट को भी हमें रिवाइज करना चाहिए कि रेट क्या है पिछले सा उन रेटों में पैसा ना बने हमारा और बैसे भी जिस रेट में आलो 600 अलू हमने अंदर डाला तो काफी रेट का डिफ्रेंस भी हो जाता है क्वाल्टी डिफ्रेंस कोल्ड में अंदर जाने के बाद में तो 600 अलू नौ सो पढ़ता है 900 की निखासी होगी जब जाकर तो पै पढ़े गई नहीं पढ़ेगा अब बात आती है कि 600 अधिकांस आलू किसानों नुकसान में बेचा है और यह कहें कि दस बार रुपे के लोग की निकासी और मंडी पहुंचते मोंचते 20 रुपे में अगर आलू बिपता है कंजूमर तक 20-25 रुपे में तो एक रेजनेवल कंजूम के लिए और उसे आराम से पकड़ता भी है तो खेत पैसे आलू अगर 600 रुपे बेचेगा तब ही किसान बेचेगा चौदरी साब बिल्कुल किसानों को जब तक 2 रुपे का लाव नहीं होगा तो बढ़िया मान रहा हूं किसानों के लिए साल गोल्डन है इसमें को अक्टूबर से पहले पहले ही 1000 रुपे के रेट में मेरा यह बिखते का तनमान है मैं यह किसी से नहीं कहूंगा नहीं बिल्कुल को सही बात कर रहा है मैं एक चैनल पर तो मेरा भी एक वीडियो बनाया तो उनने मुझसे पूचा कि सर्माजी भविस्या अलू का क्या साल ल बिल्कुल के साल देखी है अच्छी तेजी की साल 2020 जैसी भी आई अधिकांस किसान फाइदा लेकर चले गए कुछ किसान जो आखिर में फस जाते हैं क्या होता है कि सब को जब 1000 करीट होता तो 1200 दिखाई देता जब बारस होता तो 1500 बिल्कुल सब जो इस टो धीर बढ़ता जाता फिर जब ओवर्फलो होता है तो एक्सिडेंट गो जाता नए और पुराने में लास्ट यह अगर 2023 में आपने कहा तक आलू बेचाता हूंचे में मेरे पास जो अधिकांस बीज कर काम था मैंने श्टॉक तो नहीं किया था करीब 1100 गुजरात के अपने मारे मिलने वा पास जैसे दो गाडियां थी के वल वही मतलब रासन बेची थी हाइबड़ गी अच्छा वो क्या रिट बेची थी वह साथ चैसो साथ रुपए और सासु रुपए अब क्या नगात कि नहीं हाँ हाँ है अब बात करेंगे ओवरॉल खंदॉली की तो खंदॉली में इस साल पिछले साल करी 25 से 30 परसेंट थी हम जैसे आगरा रीजन को मानते है अगरा जो बहालीगर से लेकर के टावा तक लागाते हैं इसकी कैपिटी कैपिटी लगवा साड़े चौदा करूट तक तो इसमें मैं समझता हूं को पिछले साल 30 परसेंट लगवा था और इस साल हम पर यहां पर जो टोटल बात करें अगर थोड़ी बैसी बात हो जाएगी को बात जाएगी को ट्री इस साल भर जाएंगे सारे के नहीं हमारे माई से लेकर कि साधाबाद के भी कौल इस्टोर आते हैं इन 14 दो करोड़ पिछाशीला कैपिटी यह पार जाती जब हमारे अफस से स्टोक हमारे हैं कम रहेगा आगर अगर मिनीमम 10 परसंट मुझे लग रहा है कि कम रहना चाहिए पिछली साल से अपना अपना अकल आने 15 परसंट तो हमने भी सही सोचा है देखो क्या है एक चीज और हम देख रहे हैं कि जब तक बेल हरी रहती जब तक पैदावार बढ़त साल से topp करें हम तो लगब लगब खेती ति मैंने और उधरी देखा तो लगब ऐसी ये तीसिंची पैर चपई सिंची पैर चपीं सिंची में लगा थे बढ़ा और तो चलो देखें कैसा आयगा ऀलू एक पोधा निकाला के मजबूर्सा इस पोधा इस लिली चटपट कर कि यह 24 अक्तूबर की बजाई है 24 अक्तूबर की बजाई है यह चौबीस अक्तूबर की बजाई है यह कि बोदा लेना है यह बगलबार की आहरे है अलुट एकका है और भी आख vors आग्या हो आजिए देखो इस जगहें में इसी प्राई गालू के अलू कि प्रच्थे है न वे आलू जब्डेदेश निकलते हैं जटनें जोन्यजायाँ नेम्बरोट्मर सब्सक्राइज जोने है नाकुन ऌई चला जागा को कण लूपकूल है कि अभीज Nag 투 Amp भी ब्हूर में चार में चूरा नलू चालव 2 लोई दो तीन चार पांच है 7-8-9-10 नो सब्सक्ते मोलन ॐसकता है इसमें नीचे 2 लो जोने जया हो इस समय हम कुरेते पर हैं प्रेटों में आगलन इससे कितना लग सकता है इस से 19-20 आंकलन इसमें पैदाबर कुछ कम आएगी साइज के साथ से लेकिन असलिए तो तभी सामने आएगी जब ही लगेगी और सच्छा ही जब सामने आ जाएगी तभी उसका अनमान करना चाही कि हम करना रहे करना या कोल्ड में डालना और फिर 10 परसेंट का तो प्रका ही अब जो इसके बाद जब खुडाई होने के बाद पता चलेगी कि दसे और कितना कम जाता है ने कि हम वूंच यहां से कच्चे की खुडाई हुई है जया पेदाबर कम बताना है यह कुज पैदाबर क अब यह दिल्ली अभी मैं फॉन करता हूं दो मिनट में अब बुकर रहा है तो फी जाना है आपके साथ इस दूसरे का गया है जो चमक तुम्हें ज्यादा कैसे निकलती है भाई आलूब यह खेती बढ़िया है फोड़े पीली मिट्टी का खेत है इस दूसरे का यह जा रहा है तो इस इस पाँ चालूब यह वाला इस पौदे का अच्छा यह और देखो आल देखो किते दिन चल जा अब तो कट्रे का नंबर आ अब तो इसमें चार इस परे हो चुकी है चार इस परे हैं चार इस पर चुकी है अच्छा चार इस पर आई हैं वह भी हैवी फंगी साड़ लगें जब अब तो ब्रांट अरी एं में खड़ें मैं खेतो रहां खंदोली में खड़ें में में तो चोजी तब ज्यादा आदेगो अभी मैं भी नहीं चारा हूं के घूमते फिरें के खेतों में देखते फिरें मेरी भी समस्य बाहर है चीज क्योंकि लोग इससे यह समझते हैं कि आरे आप माहल बना रहे हो आप हम कुछ मा कोई आइडिया नहीं आती है अब महुत चटने पर आएगा मसीन पर और अपने पता चल जाती है कि हां कैसा निकलेगा आज खंदोल मा पर मोहन आलू खुदरा था सिर्शागंज में अभी मेरे पास वीडियो बेजें कि सामने लोड़िंग होई है मुंबई के लिए आल पहली कट चली गई थी तो देखते हैं चौदरी साब कैसे रहेगा बैसे ओवर ओल चौवीस बढ़िया रहे नहीं चाहिए तो लग रहा है कि 2023 से यह चौवीस बैतर रहेगी बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपना कीमती समय दिया बागी यह के यह आप यहां आए हम सब्सक्राइब तो जो सारा कुछ वही तंत्र है हमारा तो आप जैसे लोग जुड़े हुए हरे एरिये से आप उनसे रिपोर्ट लेते रहते हैं हम लोग अभी आप मैंने की लाव आप से बात जरू करें कई खंदौली के लिए बहुत लोग कह रहेते कि क्या होगा क्या हो नमस्ते